नमस्कार, स्वागत है आपका Technical sarthi चैनल पर। आज मैं इस video में बताऊंगा कि आप अपने EPF account में नॉमिनी डिटेल्स को किस प्रकार से ऐड कर सकते हैं। दोस्तों, EPF account में नॉमिनी डिटेल्स ऐड करने से पहले आपको अपने EPF account के प्रोफाइल में अपनी फ़ोटो और एड्रेस अपडेट करना होता है। ये दोनों चीज़ें ज़रूरी है, बिना इन्हें किए हुए आप अपने नॉमिनी डिटेल्स को ऐड नहीं कर सकते हैं। अपने EPF account में प्रोफाइल फ़ोटो व एड्रेस को किस प्रकार से अपडेट कर सकते हैं, इस पर मैंने video बना रखा है, जिनकी लिंक्स आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। EPF account में नॉमिनी की डिटेल्स ऐड करने के लिए हमें सबसे पहले गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। दोस्तों, आप यह प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप देखने के बाद अपने फ़ोन से भी EPF account में नॉमिनी की डिटेल्स ऐड कर सकते हैं।
दोस्तों, PF account में Nomination add करने के लिए सबसे पहले आपको सर्च बॉक्स में PF लिख के एंटर कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर हमें मेंबर होम पेज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें यूएएन यानी यूनिवर्सल अकाउंट नंबर और पासवर्ड, उसके बाद में हमें कैप्चा कोड डाल के साइन इन कर लेना है। दोस्तों, यहाँ पर मैं अपनी डिटेल्स फिल करके साइन इन कर लेता हूँ। दोस्तों, साइन इन करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाता है। दोस्तों, यहाँ पर हमें व्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, उसके बाद प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से हमारा प्रोफाइल डिटेल्स यहाँ पर दिखाई देगा। दोस्तों, यहाँ पर यदि आपका प्रोफाइल फ़ोटो अपडेट नहीं है तो उसे अपडेट कर लें। दोस्तों, उसके बाद हमें अपनी डिटेल्स चेक करनी है। यहाँ पर जो डिटेल्स अपडेट नहीं है उन सब डिटेल्स को यहाँ पर अपडेट कर देना है। इसके बाद दोस्तों हमें मैनेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और उसके बाद E-Nomination वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर कुछ इस प्रकार का एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले हैविंग फैमिली यस नो वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। दोस्तों, यदि आपको यहाँ पर अपने मदर फादर या अपने वाइफ या चिल्ड्रंस को ऐड करना है तब तो यस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके अलावा यदि आपको अपने ब्रदर और सिस्टर को यहाँ पर Nomination के लिए ऐड करना है तो नो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों, यहाँ पर मुझे अपने ब्रदर को ऐड करना है तो मैं यहाँ पर नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लूँगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें जिस भी व्यक्ति को Nomination के लिए ऐड करना है उसकी यहाँ पर हमें डिटेल्स एंटर कर देनी है। दोस्तों, यहाँ पर नॉमिनी का आधार नंबर, यहाँ पर नॉमिनी का नाम, उसका डेट ऑफ बर्थ, उसका जेंडर, हमारे साथ उसका रिलेशन, ब्रदर है तो ब्रदर, सिस्टर है तो सिस्टर, और उसके बाद उसका एड्रेस, यहाँ पर उसकी बैंक डिटेल्स, उसके बाद उसको कितना परसेंट आप शेयर दे रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर फिर हमें फ़ोटो अपलोड कर देनी है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं जल्दी से अपनी डिटेल्स फिल करके यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना बने।
इसके बाद हमें चेक बॉक्स पे क्लिक कर देना है और सेव EPF डिटेल्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
दोस्तों डिटेल सक्सेसफुली सेव होने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का मैसेज शो करेगा, EPF nomination saved successful. दोस्तों उसके बाद आपको फिर नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर EPS nomination में भी सेम सारी डिटेल्स हमें फिल कर देनी है। दोस्तों मैं अपनी डिटेल्स फिल कर देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। दोस्तों यहाँ पर आपको EPS details saved successfully वाला एसएमएस आपको दिख जाएगा, यानी कि आपका EPF और EPS दोनों के लिए आपका Nomination का डिटेल्स फिल हो गया है। आप यहाँ व्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपना Nomination डिटेल्स चेक कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ एडिट करना हो तो एडिट कर सकते हैं, या फिर आपको कंटिन्यू करना है तो ई साइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको कुछ इस तरीके का पेज देखने को मिलेगा। यहाँ पर चेकबॉक्स पे क्लिक करना है। यहाँ पर हमें अपने आधार नंबर एंटर कर देने हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारा ओटीपी सक्सेसफुली सेंड कर दिया गया है रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे। दोस्तों यहाँ पर कुछ टाइम वेट कर लेना है और जो ओटीपी हमें प्राप्त होगा वो उसे यहाँ पर एंटर करके चेकबॉक्स पे क्लिक करके और सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर सक्सेसफुल होने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का साइंड सक्सेसफुली वाला एसएमएस आ जाएगा। दोस्तों हमें चेक करने के लिए दोबारा से मैनेज वाले ऑप्शन में क्लिक करना है और E-Nomination वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा सक्सेसफुली Nomination हो गया है। यहाँ पर आप डिटेल्स चेक कर सकते हैं। और
दोस्तों कुछ इसी प्रकार से आप भी अपना E-Nomination अपडेट कर सकते हैं। दोस्तों इस पूरे video में आपको कहीं पे भी कोई समस्या आए तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। video अच्छा लगे तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.